नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है और पेश है 24 मार्च बुधवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की ओर से महावीर जयंती यानी 25 अप्रैल को आयोजित की जाने वाली राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा 2021 रीट का मामला राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग तक पहुंच चुका है। जैन समाज की शिकायत को गंभीरता से लेते हुए आयोग के उपाध्यक्ष आतिफ रशीद ने राजस्थान सरकार के सीएस निरंजन आर्य को मंगलवार को निर्देश दिए हैं कि परीक्षा को महावीर जयंती के दिन नहीं करवाएं। राजस्थान के सभी निवासियों को चिकित्सा बीमा का लाभ देने के लिए राज्य सरकार अप्रैल में मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना का शुभारंभ करने जा रही है। मुख्य सचिव निरंजन आर्य ने इसकी तैयारियों के संबंध में अधिकारियों के साथ बैठक की। मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना से प्रदेश के प्रत्येक परिवार को 5 लाख रुपए तक का चिकित्सा बीमा उपलब्ध हो सकेगा। इस योजना का लाभ वो सरकारी और संबद्ध निजी अस्पतालों में भी प्राप्त कर सकेंगे। योजना का लाभ लेने के लिए लाभार्थी 1 अप्रैल 2021 से अपनी एसएचओ आईडी अथवा ई मित्र पर जन आधार से लिंक प्लेटफॉर्म से रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। योजना का लाभ 1 मई 2021 से पूरे प्रदेश में दिया जाएगा। कोटा शहर की विज्ञान नगर थाना पुलिस ने एसबीआई बैंक की एटीएम मशीनों से डेबिट कार्ड के जरिए करीब 25 लाख रुपए की धोखाधड़ी व जालसाजी करने वाले मास्टरमाइंड अंतर्राज्यीय शातिर गिरोह का पर्दाफाश किया है। पुलिस ने 3 शातिर बदमाशों को गिरफ्तार किया। मुख्य आरोपी मेवात इलाके के हैं। आरोपी तालीम शौकीन भरतपुर जिले के केथवाड़ा थाना क्षेत्र के निवासी हैं, जबकि एक आरोपी अजहर विज्ञान नगर का रहने वाला है। आरोपियों ने कोटा निवासी अजहर की मदद से शहर के विज्ञान नगर इलाके में एसबीआई के 4 एटीएम से 89 ट्रांजैक्शन कर करीब 7,60,000 की रकम निकाली थी। उदयपुर में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने मंगलवार को ग्राम पंचायत डाल के वार्ड पंच पुरुषोत्तम जोशी को 10,000 की रिश्वत लेते हुए ट्रैप किया। पुरुषोत्तम जोशी ने रोड़ी बाई नाम की महिला से उनके बेटे को चोरी के मामले से बचाने की एवज में रिश्वत मांगी थी। शिकायत का सत्यापन करने के बाद ब्यूरो की टीम ने मंगलवार को जोशी को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। राजस्थान में 3 विधानसभा सीटों के लिए होने वाले उपचुनाव के लिए पहले दिन मंगलवार को किसी ने पर्चा नहीं भरा। मुख्य निर्वाचन अधिकारी प्रवीण गुप्ता ने बताया कि मंगलवार को अधिसूचना जारी होने के साथ ही सुजानगढ़, राजसमंद, सहाड़ा सीट पर उपचुनाव के लिए नामांकन पत्र दाखिल करने का कार्य शुरू हो गया था। उन्होंने बताया कि आज किसी भी विधानसभा क्षेत्र में किसी भी उम्मीदवार ने कोई नामांकन पत्र दाखिल नहीं किया। उन्होंने बताया कि 27 और 29 मार्च सार्वजनिक अवकाश और 28 को रविवार होने के कारण 5 दिन नाम निर्देशन पत्र स्वीकार किए जाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की महत्वाकांक्षी बुलेट ट्रेन परियोजना का लाभ देश के अन्य राज्यों के साथ साथ राजस्थान को भी मिलने वाला है। दिल्ली अहमदाबाद रूट के बीच चलने वाली बुलेट ट्रेन राजस्थान के 7 जिलों से होकर गुजरेगी। दिल्ली से जयपुर, गांधीनगर होते हुए अहमदाबाद तक बन रहा high speed rail corridor Udaipur होते हुए भी गुजरेगा। High speed rail corridor project का 653 किलोमीटर का हिस्सा उदयपुर सहित प्रदेश के 7 जिलों से गुजरेगा।
खाटू श्याम जी के फाल्गुनी मेले में दिन रात श्रद्धालुओं को दर्शन देने वाले बाबा श्याम अब रात को अपने भक्तों से दूर रहेंगे। कोरोना की गाइडलाइन की वजह से श्याम मंदिर सुबह आठ से रात दस बजे तक ही खुलेगा और ऐसे में श्रद्धालु इस बार रात को बाबा श्याम के दर्शन नहीं कर पाएंगे। और इधर कोरोना की दूसरी लहर की वजह से राजस्थान के आठ शहरों में लगे रात्रिकालीन कर्फ्यू व बाकी जगह रात को दस बजे बाजार बंद करने की राज्य सरकार की नई गाइडलाइन का असर भी मेले पर दिखाई देने लगा है। लखी मेले में हर बार रात को भी आबाद रहने वाले खाटू धाम में अब दस बजे के बाद खामोशी पसरने लगी है। राजस्थान में मंगलवार को चार सौ अस्सी नए कोरोना पॉजिटिव मिले हैं और वहीं चार लोगों की इस संक्रमण से मौत हो गई। अभी तक इस महामारी से राज्य के दो हज़ार आठ सौ सात लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। जिलेवार कोरोना संक्रमण की बात करें तो छह जिले ऐसे हैं जहां पर नए मरीजों की संख्या तीस से सतानवे तक दर्ज की गई है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ईडब्ल्यूएस आरक्षण में अन्य वर्गों के समान आयु सीमा और फीस में छूट देने की बजट घोषणा को जल्द ही लागू करने के निर्देश सेवा नियमों में जरूरी संशोधन करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि संबंधित विभाग इस संबंध में जल्द से जल्द कार्रवाई करे ताकि विभिन्न भर्ती परीक्षाओं में ईडब्ल्यूएस वर्ग के युवाओं को इनका लाभ मिल सके। गहलोत मंगलवार को इस संबंध में आयोजित एक उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता करते हुए निर्देश दिए कि जिन भर्ती परीक्षाओं की विज्ञप्तियां जारी हो चुकी है उनमें इस घोषणा का लाभ देने के लिए एक प्रशासनिक समिति गठित करने के निर्देश दिए। प्रदेश की राजधानी जयपुर में मंगलवार को मौसम के कई रंग देखने को मिले। मौसम के ये रंग बार बार अपना मिजाज बदल रहे थे। सामान्य दिनों की तरह मंगलवार की भोर सूर्य की भरपूर किरणों के साथ हुई थी, लेकिन उसकी तलखी दोपहर तक तेज हो गई। मौसम विभाग की आंधी बारिश की संभावना दोपहर के बाद क्षीण होती दिख रही थी कि अचानक शहर को बादलों ने घेर लिया और फिर उनमें धूल के कण बढ़ते गए और चार बजते बजते बादल धूल के गुबार में बदलते दिखे। सवा चार बजे एकदम तेज हवा आई, आंधी चली, बादल काले पड़ते दिखे और शहर में अंधेरा छा गया। और अब खबरें श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की। श्रीगंगानगर व हनुमानगढ़ जिले के चार न्यायिक अधिकारियों के तबादले किए गए हैं। राजस्थान उच्च न्यायालय जोधपुर के रजिस्ट्रार ने एक आदेश जारी करके गंगानगर में नियुक्त न्यायिक अधिकारी सुषमा पारिक को जोधपुर एसटीएस मामलों की स्पेशल कोर्ट से न्यायिक अधिकारी संदीप कौर को हनुमानगढ़ लगाया गया है और इसी तरह हनुमानगढ़ के न्यायिक अधिकारी को जयपुर व नोहर से न्यायिक अधिकारी पवन वर्मा को श्रीगंगानगर में नियुक्ति दी गई है। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर स्थित बिहानी शिक्षा न्यास ने अपने कर्मचारियों के प्रति दरिया दिली दिखाई है। न्यास ने अपने कर्मचारियों को कोरोना काल में काटी गई राशि का भुगतान किया है। न्यास के अध्यक्ष जयदीप बिहानी ने बताया कि कर्मचारियों की चौंतीस प्रतिशत कोरोना काल में काटी गई थी और अब न्यास अपने कर्मचारियों को दो करोड़ बाईस लाख तिरसठ हजार दो सौ इक्कीस रुपए का भुगतान करेगा। वर्तमान में छह माह में एक करोड़ तेईस लाख इकहत्तर हजार रुपए एरियर का भुगतान किया जा रहा है और शेष अट्ठानवे लाख रुपए से अधिक की राशि का भुगतान दो माह में कर दिया जाएगा। बिहानी ने बताया कि संस्था ने कोरोना के समय एक भी कर्मचारी को नौकरी से नहीं हटाया। संस्था ने कोरोना काल में दस हजार रुपए तक वेतन वाले सभी कर्मचारियों को पूरा वेतन दिया।
श्रीगंगानगर जिले के प्रभारी मंत्री डॉक्टर बीडी कल्ला आज बुधवार को कलेक्ट्रेट सभागार में प्रातः 10 बजे जिला स्तरीय अधिकारियों की बैठक लेंगे और इसी दिन दोपहर 12 बजे Rajasthan district mineral foundation trust की गवर्निंग काउंसिल की बैठक भी लेंगे। राजस्थान सरपंच एसोसिएशन ने मंगलवार को हनुमानगढ़ आए प्रभारी मंत्री डॉक्टर बीडी कल्ला को राजस्थान में ग्राम पंचायतों के सामने अनेक समस्याएं हैं, जिनकी राजस्थान सरपंच एसोसिएशन समाधान की मांग को लेकर प्रदेशाध्यक्ष बालयोगी महंत रूपनाथ के नेतृत्व में ज्ञापन सौंपा। इस मौके पर गुरलाल सिंह सरपंच, चेतराम नरेंद्र गोदारा, रोहित स्वामी, प्रियंका, रफीक मोहम्मद लोधी, अंजू देवी, बृजमोहन तरड़, मनीष कुलाड़िया, अमीचंद ढाल, कमलजीत सिंह ढिल्लो, रणवीर सिहाग, संतलाल निरामा राम, रामकुमार, सोनू अरोड़ा सहित अन्य सरपंच मौजूद थे। हनुमानगढ़ अधिकृत राशन विक्रेता समिति ने मंगलवार को प्रभारी मंत्री बीडी कल्ला व विधायक चौधरी विनोद कुमार को राशन विक्रेताओं की विभिन्न समस्याओं के संबंध में जिलाध्यक्ष सुरेंद्र भिड़ासरा के नेतृत्व में ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में मुख्य मांगों के राशन विक्रेता का गेहूं कमीशन तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल करने के बाबत, मृतक राशन डीलर के आश्रित के प्रावधानों में छूट व सहायता राशि, खाद्यान्न पर दो प्रतिशत छिज्जत देने, खाद्य विभाग द्वारा पोस्ट मशीन की मेंटेनेंस के पेटे पाँच दशमलव दो एक रुपये काटे जाने पर रोक लगाने सहित अन्य समस्याओं से अवगत करवाया। श्रीगंगानगर जिले के संभागीय आयुक्त भंवरलाल मेहरा आज बुधवार को जिला मुख्यालय पर कई कार्यालयों का निरीक्षण करेंगे। संभागीय आयुक्त बीती रात ही श्रीगंगानगर पहुंच गए थे। श्री मेहरा केंद्रीय कारागृह, राजस्व अपील अधिकारी श्रीगंगानगर एवं एसडीएम कार्यालय श्रीगंगानगर का निरीक्षण करेंगे और इसके बाद प्रभारी मंत्री बीडी कल्ला द्वारा ली जाने वाली बैठक में भाग लेंगे। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।